काम तो इनकी करेगो नहीं बीजेपी वाला ने।
बीजेपी वालों ने काम नहीं किया,
कुछ नहीं करे इनकी, इनकी तो लठ देने का मतलब रहे है।
क्या वजह है कांग्रेस का जो आप माहौल बता रहे हैं?
बीजेपी से तंग आ रहे युवा जितने भी है।
कारण क्या है?
कारण है ना कोई नौकरी ना कोई रोजगार, कुछ भी नहीं दे रखा।
मोदी बिना कोई उठनी है को नहीं मने।
अच्छा, मोदी बिना आपने वोट नहीं है कोई मोदी वोट मोदी को दे रहे हो?
ना। मोदी भगवान। ऊपर।
नहीं, सुनो सुनो, वोट मोदी को दे रहे हो या रणजीत चौटाला?
आप मोदी ने देवांगे, आप तो मोदी ने जाना।
बीजेपी का निकलने की वो है चांस।
बीजेपी के चांस।
हाँ।
ना जी ना ना, ये कोई चेहरा को देखा जाता। मोदी मोदी का ये चेहरा की बात, कोई मोदी का चेहरा नहीं देखा जाता।
इस सरकार ने आई जो काम नहीं किए, एक तो लॉकडाउन लगाया दो साल, सभी बेरोजगार हो गए, दुख पाए से, किसी की ट्यूशन का गया, किसी का मजदूरी का गया, किसी का मिस्त्री का काम गया, सब दुख है। ये कोई अच्छे काम नहीं है।
मतलब इस बार आप परिवर्तन देख रहे हो?
हाँ बिल्कुल।
वोट बीजेपी ने देवांगे तो बीजेपी का ही बतावांगे जी।
अच्छा, वोट बीजेपी का।
हाँ।
कांग्रेस और बीजेपी दोनों का ही माहौल है, लेकिन, लेकिन जो है जो बीजेपी है उसका पलड़ा थोड़ा भारी है।
बीजेपी का पलड़ा भारी है।
कि जो माहौल देख रहे हैं ना, जिस भी गांव में जैसे बैठ रहे हैं, तो अभी कांटे की टक्कर है जी, अभी नहीं बता सकते कांग्रेस है या बीजेपी।
हिसार में जो शहर है वो बीजेपी के हक में है, और गांव जो है जितना भी देहात है वो कांग्रेस का हक में है।
प्यारे दोस्तों, लोकसभा हिसार में इस समय हम मौजूद हैं। लोकसभा क्षेत्रों के विश्लेषण की कड़ी में आज हम हिसार के दुर्गा समिति पार्क, हिसार के सेक्टर तेरह स्थित दुर्गा समिति पार्क में मौजूद हैं। हमारे साथ यहाँ सभी आयु वर्ग के लोग मौजूद हैं। पहले तो इनका एक टेस्ट सा लेते हैं कि कौन-कौन उम्मीदवार खड़े हैं। हिसार में ज़्यादा उम्मीदवार हैं ना, तो प्रमुख उम्मीदवार कौन-कौन से हैं ये पता लगेगा और उसके बाद आपको विश्लेषण बताएंगे। आपका नाम क्या है जी?
मेरा नाम जयप्रकाश है जी।
जयप्रकाश जी, कौन-कौन चुनाव लड़ रहे हैं हिसार लोकसभा से?
चौधरी रणजीत सिंह चौटाला।
पार्टी भी बताते चलो।
बीजेपी।
और इसके
कांग्रेस से जयप्रकाश जेपी हाँ।
जी।
नैना चौटाला।
वो किस पार्टी से?
एक जजपा से।
और
इन, इंडियन नेशनल लोकदल सुनैना।
आ, बहुत राजनीतिक रूप से जागरूक हैं तो आपने सारे नाम पूरे कर दिए। मुख्य मुकाबला हमको छांटना हो, मुख्य मुकाबला किन दो पार्टियों के बीच चल रहा है?
मुख्य मुकाबला तो जी बीजेपी और कांग्रेस का।
आप आपसे बात करते हैं, क्या नाम है?
हाँ जी, जय भगवान शर्मा।
जय भगवान शर्मा जी, आप बताओ, जो ये बता रहे हैं मुख्य मुकाबला दो पार्टियों के बीच, उन दो के आप नाम ले दो, किन किन दो के बीच है?
यही जनता पार्टी, ये जनता ये जे, और अपना ये क्या थे कांग्रेस,
भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस।
हाँ।
आपका क्या नाम है सर?
जय कुमार जी।
जय कुमार जी, आप बताओ किन किन के बीच मुकाबला है मुख्य?
JP के साथ और इसके साथ ही है रंजीत।
तो हम ये माने हिसार में इंडियन नेशनल लोकदल और जजपा कोई खास भूमिका में नहीं है?
नहीं नहीं है जी नहीं है।
नहीं, इनका कुछ नहीं है, इनका कुछ नहीं है दोनों का।
तो इन दो हम्म?
मेन भाजपा और कांग्रेस का ही है।
अच्छा, इनमें भी हम थोड़ा सा माहौल अगर जानने की कोशिश करें कि हिसार क्या बोल रहा है, हिसार किस तरफ जा रहा है, तो क्या सोचेंगे आप?
सिटी में तो ज़्यादातर भाजपा का है और गांव में जो है ट्रेंड है वो कांग्रेस का है।
अगर हम 2014 और 2019 और फिर अब 2024, इन तीनों चुनावों का विश्लेषण करके देखें तो क्या बदलाव देखते हो? मोदी मैजिक जो था 14 में 19 में, वो उतना ही है या कुछ नीचे आया है?
उसका ग्राफ कुछ नीचे है,
नीचा है जी कुछ पहला तो खूब
अब बताओ मोदी मैजिक का ग्राफ।
ग्राफ अभी कुछ नीचे आया है मोदी मैजिक का ग्राफ।
तो यहाँ पर क्षेत्रीय नेताओं के बीच लड़ाई है।
क्षेत्रीय तो इतने ज़्यादा कोई है ही नहीं, खेती वाले नहीं है।
एक प्रयोग किया गया भारतीय जनता पार्टी ने लास्ट में, आ, मनोहर लाल को हटा करके नायब सैनी को हरियाणा में लाया गया। इस बदलाव से नफा या नुकसान, क्या सोचते हो?
नुकसान ही हो रहा है जी।
नुकसान हुआ है मनोहर लाल को बदलने से।
हाँ।
आप क्या मानते हैं, मनोहर लाल को बदलने से नुकसान हुआ फायदा?
हाँ जी, बिल्कुल नुकसान हुआ।
नुकसान हुआ है।
हाँ जी।
महावीर सिंह पूनिया, तो अधेड़ उम्र में आप पहुंच चुके हैं, बहुत चुनाव देखे हैं, हिसार को तोलना हो, हिसार किधर जा रहा है?
हाँ हाँ हाँ, हिसार है किधर का नहीं, मैं तो कह सकता हूँ इस सरकार ने आई जो काम नहीं किए। एक तो लॉकडाउन लगाया दो साल, सभी बेरोजगार हो गए, दुख पाए से। किसी की ट्यूशन का गया, किसी का मजदूरी का गया, किसी का मिस्त्री का काम गया, सब दुख है। ये कोई अच्छे काम नहीं है।
मतलब इस बार आप परिवर्तन देख रहे हो,
हाँ बिल्कुल।
तो परिवर्तन किस पक्ष में देख रहे हो? इनेलो में, जजपा में, कांग्रेस, कौन आपको मांग रहे हो?
देखो वो तो एक टीम है उनकी, बी टीम है उनकी बीजेपी की, दूसरी तौर तो।
जी, अच्छा अच्छा, जी जी, दुष्यंत बीटीएम हो गए।
हाँ,
तो मुकाबला कौन कर रहा है? आप जिस पार्टी के विरोध की बात करें, भाजपा के विरोध की,
मुकाबला गठबंधन नहीं करेगा, स्वतंत्र आग।
गठबंधन, इंडिया गठबंधन, तो जयप्रकाश, तो मुकाबला जयप्रकाश बनाम ranjeet chautaula है।
हाँ यही। हाँ
तो आपके हिसाब से इनमें कांग्रेस का कैंडिडेट भारी है,
हाँ बिल्कुल भारी है।
तो क्या कारण है कांग्रेस का कैंडिडेट क्यों भारी है?
ये लोग क्यों भारी है कि एक तो साबत हरियाणा की सड़क देख लो, कोई गाड़ी नहीं सकती, तगड़ी तगड़ी खड्डे हैं सब जगह, कोई सड़क का कार्य नहीं लगी दस साल में।
तो ये ये
और एक एक बात और है, जा वहीं अरे धुआं की प्रदूषण की पर्ची बनवावा, आधार कार्ड दे भाई पहला। अरे तो हमने के पीछे देवा तेरा काम करावा, हमको आधार कार्ड थोड़ा मोटरसाइकिल से इसके पास नंबर है सारी चीजें, इतनी आईडी लगा दी कि पूछो मत।
यह हिसार के सेक्टर 16 और 17 का पार्क है। हमारे साथ विभिन्न आयु वर्ग के लोग मौजूद हैं। यहाँ पर मुख्य मुकाबला आ, कांग्रेस और भाजपा या कोई भाजपा और कांग्रेस के बीच बोल देता है, कोई चार पार्टियों के बीच मुकाबला बता देता है, जननायक जनता पार्टी का भी जिक्र कर देते हैं, कोई इंडियन नेशनल लोकदल का भी जिक्र कर देते हैं। हम अपनी ओर से कुछ नहीं कहेंगे, जो हमारे साथ मौजूद हैं इन्हीं से जानते हैं यहाँ पर किस तरह का माहौल है, कौन-कौन चुनाव लड़ रहे हैं। आप बताओ साहब, आपका नाम क्या है?
नानू राम।
नानू राम। नानू राम जी, आप बताओ हिसार लोकसभा क्षेत्र से कौन-कौन चुनाव लड़ रहे हैं, मेन कैंडिडेट कौन-कौन है?
JP रणजीत सुनैना चौटाला नैना चौटाला।
जी। जेपी कांग्रेस से, रणजीत भाजपा से और एक इनेलो से, एक जजपा से।
हाँ। भाजपा से।
तो आपको माहौल अगर समझना हो कि किन दो पार्टियों के बीच मुकाबला देख रहे हैं आप?
दो कांग्रेस और जेपी इसमें भाजपा।
कांग्रेस और भाजपा। आपका नाम बताओ जी।
अजमेर सिंह जी।
अजमेर सिंह जी, आप बताओ दो पार्टी कौन-कौन है जिनके बीच मुकाबला देख रहे हैं आप?
वही है बीजेपी और कांग्रेस।
और इनमें तोलना हो तो, थोड़ा वजन करना हो तो?
देखो जी, सत्तारूढ़ पार्टी है, थोड़ा उसको बेनिफिट तो मिलता ही है।
आप कितना सहमत हैं?
बिल्कुल जी सही, शहर में तो है ही बीजेपी।
अच्छा, शहर में बीजेपी और गांव में जेपी।
गांव में ये जेपी कांग्रेस। कांग्रेस।
ओम प्रकाश।
ओम प्रकाश जी, आप बताओ क्या माहौल है हिसार में?
हिसार में जो शहर है वो बीजेपी के हक में है और गांव जो है जितना भी देहात है वो कांग्रेस का हक में
जी। तो देहात की वोटर संख्या ज़्यादा है कि शहर की?
है। सारे गांव में लागे तो गांव की ज़्यादा बन गई।
गांव की ज़्यादा बन गई तो आपका गणित बता रहा है कि जेपी ज़्यादा जाए।
जेपी का ज़्यादा प्रभाव है।
अच्छा, आपका क्या नाम है जी?
हाँ।
मनोज जिंदल।
जिंदल साहब, आप क्या सोचते हो?
नहीं, सोचने का सबको वो है भाई, बीजेपी का निकलने की वो है चांस।
बीजेपी के चांस।
हाँ, इसके हिसाब से।
आप बताओ भाई साहब।
क्या बताऊं जी, मेरे तो सारे बुद्धिजीवी बैठे।
सारे बुद्धिजीवी, आप भी बुद्धिजीवी हो।
हिसार की सीट क्लियर जेपी की है।
हिसार की सीट क्लियर जेपी की।
Clear JP.
अच्छा, वजह क्या है 2014, 2019 और अब 2024 क्यों बदलाव आया है एकदम, क्या कारण रहे?
ऊपर जाति का नीचे, ऊपर धर्म का नीचे जाति का
ये असर आ रहा है
और बाकी इनके काम कुछ होया है को नहीं। हाथ मारे एक आदमी के कागज है, Property ID, family ID, pension, बुढ़ापा पेंशन, बच्चा का दाखिला कराओ जाना वो भी को नहीं होता।
जी जी। अच्छा, ये मुश्किलें आ रही है।
हम्म।
भाई साहब आप बताओ, अपना नाम बताओ पहले।
अशोक शर्मा।
अशोक शर्मा जी, आप बताओ क्या माहौल है हिसार लोकसभा में?
कांग्रेस और बीजेपी दोनों का ही माहौल है, लेकिन लेकिन जो है जो बीजेपी है उसका पलड़ा थोड़ा भारी है।
बीजेपी का पलड़ा भारी है। जैसे ये प्रॉपर्टी आईडी ये जो बातें चल रही है, भाजपा सरकार ने जो प्रॉपर्टी आईडी दी है, जो लोकसभा चुनाव में इनका असर रहेगा या मोदी मैजिक का कोई असर रहेगा?
किसे है कौन ना जी, काम तो इनकी करे को नहीं बीजेपी वाला ने।
बीजेपी वालों ने काम नहीं किया,
कुछ नहीं करे इनकी, इनकी तो लठ देने का मतलब रहे है। आम आदमी का लठ देने का मतलब ये आज आम आईडी बनाओ चाहे किमें बनाओ।
आप आप तर्क संगत, ये भाजपा जैसे आप भाजपा को आप क्यों मान रहे हैं, जैसे कि भाजपा को क्यों वोट जाएगा और भाजपा की जीत आप जो संभावना बता रहे हैं वो किस कारण से, क्या ऐसा काम किया है?
क्या है कि बीजेपी ने अपना प्रधानमंत्री पद के लिए उम्मीदवार घोषित कर रखा है, विपक्ष ने कोई उम्मीदवार घोषित नहीं किया। अब वोट डालते हुए आदमी ये सोचता है कि एक तरफ मोदी है, दूसरी तरफ राहुल गांधी है। राहुल गांधी की जगह अगर प्रियंका गांधी होती तो शायद कांग्रेस का वर्चस्व ज़्यादा होता। राहुल गांधी
राहुल गांधी का या कांग्रेस का
तो इसलिए जो है लोगों के मन में ये है कि भाई मोदी अपने आप में ठीक है।
मतलब उनको चेहरे पर वोट मिल रहा है।
जी।
आप सहमत हैं इनसे?
ना जी ना ना, ये कोई चेहरा को देखा जाता। मोदी मोदी का ये चेहरा की बात कोई मोदी का चेहरा नहीं देखा जाता। हाँ, पिछले साल दो योजना था, अब नहीं है।
इस समय हम मौजूद हैं हिसार लोकसभा क्षेत्र के गांव मय्यड़ में और हमारे साथ युवा हैं मय्यड़ के, इनसे जानते हैं हिसार लोकसभा क्षेत्र का माहौल क्या है। आप किसी को वोट दो, हम तो माहौल जानना चाह रहे हैं, क्या माहौल है हिसार में और कौन कौन चुनाव लड़ रहे हैं ये आपसे जानना चाह रहे हैं।
माहौल फिलहाल जेपी का है, कांग्रेस पार्टी से।
कांग्रेस पार्टी का। आप क्या कहते हैं?
कांग्रेस का जी एक तरफा।
क्या क्या नाम है, पहले नाम बताओ।
नाम प्रदीप है जी, प्रदीप नाम है। एक तरफा माहौल है कांग्रेस का।
प्रदीप भी यही बोल रहे हैं। आपका क्या नाम?
अनिल है जी।
अनिल, क्या वजह है कांग्रेस का जो आप माहौल बता रहे हैं?
बीजेपी से तंग आ रहे युवा जितने भी है।
कारण क्या है?
कारण है ना कोई नौकरी ना कोई रोजगार, कुछ भी नहीं दे रखा और ना अगर जमींदारा करते हैं, जमींदारा में भी कुछ नहीं दे रखा है। गेहूं का अगर गेहूं किसान की गेहूं खेत की फसल बेचने जाता है तो एक दो महीने में अगर प्राइवेट एजेंसी में डालता है तो पैसे नगद आते हैं, लेकिन सरकारी खरीद से जो सरकार पैसे से खरीद रही है उसके पैसे लगभग एक महीना, डेढ़ महीना, दो महीने लग जाते हैं। इतना जमींदार क्या करता है?
कौन कौन खड़े, मुकाबला किन किन दो किन दो के बीच है वो बताओ।
मुकाबला है फिलहाल तो है ही नहीं अब की बार तो इस पे किसी अकेला जेपी।
अकेला जेपी, तो फिर भी मतलब दूसरे नंबर पे किसे मान रहे हैं आप?
दूसरे नंबर पर कोई नहीं आ सकता फिलहाल।
अच्छा अच्छा, होगा सारा अकेला ही जेपी। तो 2014 में 2019 में आप मय्यड़ की बात कर रहे हो, हिसार लोकसभा की?
अकेला ही जेपी है। हिसार लोकसभा की बात कर रहे हैं।
हिसार लोकसभा की। मय्यड़ में क्या माहौल है तुम्हारे यहाँ?
मईड़ में आज के टाइम पे आप वोटिंग करवा लो, जेपी क्लियर है।
वोटिंग तो 25 को ही करवाएंगे जो, तो जेपी क्लियर है आपके हिसाब से?
हाँ जी, क्लियर है।
ये हिसार लोकसभा क्षेत्र का सैनीपुरा गांव है और सैनीपुरा के यूथ, अधेड़ भी, बुजुर्ग भी, सब तरह के लोग यहाँ मौजूद हैं। इनसे जानते हैं इस बार हिसार लोकसभा क्षेत्र क्या कह रहा है। तो नौजवान, यहाँ मुकाबला किस किस का है?
मुकाबला है जी जेपी का और नैना ranjeet chautala का।
ranjeet chautala भाजपा से हैं और जेपी कांग्रेस से, इन दोनों का मुकाबला है।
हाँ जी, और जेपी। हाँ जी।
तो Jannayak Janata party, Indian national Lokdal कहीं है?
नहीं, यहाँ नहीं है जी कोई।
अच्छा, इन दोनों में से अगर आपसे, युवा हो, सब जगह घूमते फिरते रहते हो, आपसे अंदाजा लिया जाए कि इन दोनों में जो आप भाजपा कांग्रेस की बात कर रहे हो, दोनों में से थोड़ा सा पलड़ा किसका भारी देखते हो?
अभी इस बारे में इलेक्शन के बिल्कुल नजदीक आने के बाद ही पता चलेगा जी।
क्या कांटे का मुकाबला इतना है?
हाँ जी।
क्या माहौल क्या है यहाँ?
यहाँ पे तो बीजेपी का माहौल है जी।
क्या नाम है अपना?
राकेश कुमार।
राकेश, बीजेपी का किससे मुकाबला मान रहे हैं आप?
ज़्यादा तो इसी से है जी, जयप्रकाश से, कांग्रेस वाले से।
आप अपने गांव का बता रहे हैं? आपके हिसाब से
यही है जी हमारा विचार भी।
बीजेपी या कांग्रेस?
BJP, BJP.
बीजेपी। तो आप किस आधार पर जो बता रहे हैं और ये किस आधार पर बता रहे हैं?
तो देखो, वो तो अभी इस बारे में तो कैसे कह सकते हैं, बाकी जो माहौल देख रहे हैं ना, जिस भी गांव में जैसे बैठ रहे हैं, तो अभी कांटे की टक्कर है जी, अभी नहीं बता सकते कांग्रेस है या बीजेपी।
मतलब इतना कांटे का मुकाबला है।
हाँ जी।
आप बताओ भाई साहब, क्या नाम है?
मिंटू।
मिंटू, आप बताओ।
बीजेपी के।
बीजेपी का माहौल है। आप बताओ।
वोट बीजेपी ने देवांगे तो बीजेपी का ही बतावांगे जी। कांग्रेस का हाँ।
अच्छा, वोट बीजेपी का तो अच्छा, ये बताइए, भाजपा को वोट क्यों जा रहा है और कांग्रेस को क्यों नहीं जा रहा है, वो बताओ।
कांग्रेस ने कब काम किया है कोई अच्छा?
कोई मने मोदी बिना कोई उठनी है कोनी मने।
अच्छा, मोदी बिना आपने वोट नहीं आई कोई मोदी वोट मोदी को दे रहे हो?
ना, मोदी भगवान धड़क देख ऊपर।
नहीं, सुनो सुनो, वोट मोदी को दे रहे हो या ranjeet chautala?
आप मोदी ने देवांगे, आप तो मोदी ने जाना।